नमस्कार बच्चों, हम लाए हैं कक्षा पाँच की मेधावी परीक्षा की तैयारी का भाग नौ। अब तक हम 72 क्वेश्चंस कर चुके हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, लुकिंग अराउंड के कुछ और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम देखेंगे। इससे पहले हम स्टार्ट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। सुनीता विलियम्स, नाम तो सुना ही होगा आपने, ये छः महीने से भी ज़्यादा अंतरिक्ष में रही थी। और आप जानते हैं सुनीता विलियम्स से पहले भारत की कौन सी महिला थी जो अंतरिक्ष में गई थी? वो थी कल्पना चावला, और उससे पहले स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा। चलिए वापस आते हैं। वे स्पेसशिप से 360 मीटर दूर अंतरिक्ष में गई थी। How we found the earth is round, ये किताब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ये किसने लिखी थी? ये लिखी थी आइजक असीमोव ने लिखी थी। अब आप मुझे बताएंगे आइजक असीमोव का कौन सा चैप्टर आपकी किताब में है? वो हिंदी की किताब भी हो सकती है और इंग्लिश की भी, आप मुझे बताएंगे। अंतरिक्ष में कंघी करने की जरूरत नहीं होती, क्यों? क्योंकि गुरुत्व बल के अभाव के कारण बाल हमेशा खड़े रहते हैं। अंतरिक्ष में टक्कर का काम कम करने के लिए आपको अपने आप को बेल्ट से बांधना पड़ता है, नहीं तो आप हवा में उड़ते रहेंगे। पूर्णमासी को चांद पूरा दिखाई देता है। अब कौन कौन से त्योहार ऐसे हैं जो पूर्णिमा से संबंधित हैं, देख लेते हैं। रक्षाबंधन ये श्रावण की पूर्णिमा को आता है, होली ये फागुन की पूर्णिमा को आता है, गुरु पर्व यानी गुरु नानक बर्थडे ये कार्तिक की पूर्णिमा को आता है, बुद्ध पूर्णिमा जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है ये ज्येष्ठ की पूर्णिमा होती है। तो ये सभी त्यौहार फुल मून डे पर मनाए जाते हैं। तो इनमें से कई बार ये पूछा जा सकता है चांद से संबंधित दो त्यौहार लिखो, तो उसमें आप ये मेंशन कर सकते हैं या कौन से त्यौहार पूर्णिमा से संबंधित हैं। आसमान में कितने तारे, क्या तुमको दिखते हैं ये सारे, ये एक बार आया हुआ है। ये कविता किसने लिखी है? ये लिखी अनवार इस्लाम ने लिखी है। अगर कोई चमकती चीज अगर तेजी से चलती हुई हमें आकाश में दिखे तो वह उपग्रह होता है। कौन सा उपग्रह होता है? इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, जो कि 90 मिनट में पूरी धरती का चक्कर लगा लेता है। और अगर आप बहुत इच्छुक हैं इसको देखने के लिए तो आपको सुबह जल्दी उठना पड़ेगा। 4 से 5 बजे, 5:30 बजे ये स्पष्ट आकाश में चलते हुए तारे की तरह दिखाई देता है और इसे मैंने स्वयं भी कई बार देखा है। चलिए इस चित्र को ध्यान से देखिए, बताइए ये क्या है? ये है टूटता हुआ तारा या उल्कापिंड। ये वह होता है जो पृथ्वी के वायुमंडल में आते ही घर्षण के कारण जल उठता है और एक चमकते हुए पिंड के समान दिखाई देता है। ये भी फिलअप्स में पूछा जा सकता है। एक बार यह आया था कि सुनीता विलियम डैश बनना चाहती थी, तो उसमें काफी बच्चे कंफ्यूज हो गए थे, वो गोताखोर बनना चाहती थी। ठीक है, number 79, Nehru Institute of Mountaineering, very very important question. ये कहाँ है? ये उत्तरकाशी में है। ठीक है, और यहाँ पर आएगा खोन दोनबी, खोन दोनबी। ठीक है, ये कहाँ की रहने वाली थी? ये मिजोरम की रहने वाली थी, मिजो भाषा आती थी। विटामिन सी और आयरन की गोलियां सभी पर्वतारोही को मिलती हैं, तो ये भी पूछा जा सकता है पर्वतारोही को स्पेशल खाने में क्या मिलता है, तो विटामिन सी की गोलियां और आयरन। आयरन से क्या होता है? हीमोग्लोबिन बढ़ता है, शरीर में ताकत आती है और विटामिन सी उनको ठंड से बचने में सहायक होती है। स्लिंग, स्लिंग एक प्रकार का हुक होता है, ऐसे ही हुक होता है और ये चट्टान पर फिक्स कर देते हैं और फिर ये ऊपर चढ़ते हैं। चट्टान पर चढ़ना रॉक क्लाइंबिंग कहलाता है, चट्टान से वापस उतरना रैपलिंग कहलाता है। तो ये माउंटेन क्लाइंबिंग के कुछ वर्ड्स हैं, जैसे कि स्लिंग है, रॉक क्लाइंबिंग है, रैपलिंग है, तो ये आप अच्छी तरह से समझ लें। इसी को कंटिन्यू करते हैं। स्लीपिंग बैग, ये देखिए ये मैंने स्लीपिंग बैग बनाया है, इसकी तहों में पंख भरे होते हैं, पंखों से गर्मी आ जाती है। और बचेंद्री पाल की गाइड ये भी पूछा गया एक बार, तो उनका नाम है ब्रिगेडियर ज्ञान सिंह। बचेंद्री पाल कौन थी, ये हम पूर्व के वीडियो में चर्चा कर चुके हैं। ये भारत की पहली महिला थी जो कि माउंट एवरेस्ट की चोटी पर जिन्होंने फतेह पाई थी तेईस मई सन उन्नीस सौ चौरासी को। चलिए अब अगला आगे बढ़ते हैं। मलेरिया जो है वो मादा मच्छर एनाफिलीज के काटने से होता है। मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया, ये तीनों ही मच्छर काटने से होने वाली बीमारियां। इनसे बचने के लिए हमें क्या करना है, कई बार ये पूछ सकते हैं मलेरिया से बचने के लिए किन्हीं दो उपायों के नाम लिखो, तो उसमें सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, अपने आसपास स्वच्छता रखेंगे, आसपास पानी को इकट्ठा नहीं होने देंगे, गड्ढों में मिट्टी का तेल छिड़केंगे और पानी के बर्तन, टंकी, कूलर को साफ रखेंगे, हर हफ्ते सुखाएंगे और मच्छरदानी का इस्तेमाल करेंगे। तो ये सभी पॉइंट्स आप याद कर लें, कोई दो पॉइंट जरूर लिखने आते हैं। अगला है सूक्ष्मदर्शी किसी भी चीज़ को हजार गुना बड़ा करके दिखाता है, ये फिलिप्स में आ सकता है। खून की कमी को एनीमिया कहते हैं। एक और क्वेश्चन है जो मेरे दिमाग में आ रहा है कि मलेरिया की जांच किसके द्वारा होती है, खून के द्वारा। खून की जांच से मलेरिया का पता चलता है, ये भी फिलअप में आ सकता है। चलिए वापस आते हैं। खून की कमी को एनीमिया कहते हैं। इसमें बच्चे जो होते हैं वो ठीक से पढ़ नहीं सकते और उनमें फुर्ती की कमी हो सकती है। और कई बार ये पूछा जाता है हमारे शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा कितनी है, तो इसको अच्छी तरह आप रट लें, रट लें, रट लें, बारह से सोलह ग्राम प्रति डीएल, ठीक है, डेसीलीटर। नेक्स्ट है मक्खियों से कौन सी बीमारी होती है। देखो मच्छरों की तो हमने बात कर ली, अब हम मक्खियों की बात करते हैं। मक्खियों से होने वाली बीमारी है हैजा, डायरिया या पेट की बीमारी पेचिश। देखो चाचा इस सुई को तैराना चाहा, डूबी, ठीक है, बट वो डूब गई। ये किसने लिखी थी कविता, ये लिखी थी शिशिर शोभन ने। अगला है दांडी यात्रा कौन से साल हुई, ये उन्नीस सौ तीस में हुई और कहाँ से कहाँ तक हुई ये भी पूछा गया है, अहमदाबाद से दांडी की समुद्र तक। अच्छा, अब कुछ बीज हैं जो मसाले के रूप में इस्तेमाल होते हैं, इसमें आएगा सरसों, सौंफ, जीरा, काली मिर्च, ठीक है, ये सारे बीज हैं जो मसाले के रूप में इस्तेमाल होते हैं। चलिए हम बढ़ते हैं आगे। ये देखिए बीजों का प्रकीर्णन, प्रकीर्णन क्या होता है, बीजों का बिखराव। अब ये किनके द्वारा होता है, सबसे पहले हम चित्र से स्पष्ट करते हैं। ये जानवरों द्वारा होता है, पक्षियों द्वारा होता है, पानी द्वारा होता है, है वायु द्वारा। इस ये डेंडलियन है, ये डेंडलियन में क्या होता है कि जब इसके बीज पके तैयार हो जाते हैं, हवा चलती है तो लाखों की संख्या में डेंडलियन हवा में उड़ते दिखाई देते हैं, जैसे बिल्कुल बूढ़ी माई के बाल दिखाई देते हैं, ठीक है। और अगर मैं इसकी बात करूं तो ये जॉर्ज मेस्टल का जो वेलक्रो है, आपने घास के बीजों को देखा होगा, उनके ऐसे ऐसे कांटे लगे होते हैं और वो आसानी से हमारे कपड़ों में चिपक जाते हैं, ठीक है। तो उनके बीजों की संरचना ऐसी होती है, वो आसानी से जानवरों पर चिपक जाते हैं। तो यहाँ हम पढ़ते हैं बीजों का प्रकीर्णन जो है पक्षियों द्वारा, जानवरों द्वारा, हवा द्वारा और जल द्वारा होता है। जल द्वारा कौन से पौधे में होता है, नारियल के में होता है, ठीक है। अगला है आलू मिर्ची चाय जी कविता किसने लिखी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये लिखी राजेश उत्साही ने। अगला है अंकुरण के लिए क्या क्या चाहिए, नमी और गर्मी चाहिए।
अगला है, खाना जल्दी खराब होता है। खाना जल्दी खराब होता है डैश के कारण। हाँ जी, फिलिप्स में आया हुआ है। किसके कारण? बैक्टीरिया की वृद्धि के कारण या जीवाणुओं की वृद्धि के कारण। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जीवाणु जो होते हैं वो खाने पर एक्ट कर लेते हैं और ये 30 डिग्री पर मैक्सिमम काम करते हैं, इसलिए गर्मी के मौसम में खाना, दूध, सब्जी बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं। मामडी टांड्रा आम पापड़ का नाम है और इसे कितने हफ्तों में बनता है? ये चार हफ्तों में बनता है। अगला है, आम से क्या क्या बनता है? हाँ जी, ये भी पूछा गया है पेपर में कि आम के जो है प्रिजर्वेशन करने के लिए कौन कौन से रूप हैं। आम को किस रूप में खाते हैं? अचार के रूप में, आम पापड़ के रूप में, चटनी के रूप में, टॉफ़ी के रूप में और आम रस के रूप में। नेक्स्ट, ग्लूकोज शुगर के रूप में हमारे शरीर को ताकत देता है, ये भी पूछा गया है। सुनो कहानी एक अनोखे पेट की, पेट में था छेद, कहानी छेद की। ये कहानी किसने लिखी है? राजेश उत्साही ने लिखी है। अभी हमने उनकी एक कविता का और जिक्र किया था, आलू मिर्ची चाय जी। पचने में लगा समय, कच्चा दूध ये दो घंटे पंद्रह मिनट में होता है, ये आपको अच्छी तरह से याद करना है, रटना है। उबला दूध दो घंटे में हो जाता है, पच जाता है। उबला अंडा साढ़े तीन घंटे में और कच्चा अंडा एक घंटा तीस मिनट में। अगला, पेट में क्या होते हैं? पाचक रस होते हैं जो एसिड की तरह काम करते हैं। ये भी पूछा गया है, पेट में डैश होते हैं तो आप लिखेंगे पेट में पाचक रस होते हैं। अगला very very important question, Orissa के कालाहांडी में सबसे ज्यादा क्या पैदा होता है या सबसे ज्यादा चावल की पैदावार कहाँ होती है? आप लिखेंगे उड़ीसा के कालाहांडी में। यहाँ चलते समय जमीन पर कुछ ऐसा छोड़ती हैं जिससे सूंघ कर, सॉरी यहाँ पर आएगा सूंघ कर, पीछे आने वाली चींटी को रास्ता पता चल जाता है। अब मच्छर जो होते हैं वो आदमी का पता कैसे लगाते हैं? पैर के तलवे की गंध, पसीने की दुर्गंध, पसीने की गंध और शरीर की गर्मी से मनुष्य का पता लगा लेते हैं। कई पक्षी अपनी गर्दन को बहुत ज्यादा घुमाते हैं क्योंकि उनकी आंखों की पुतली घूम नहीं सकती। जैसे मैना है, मैना अचानक यहाँ देखती है, अचानक यहाँ देखती है, बहुत जल्दी गर्दन को हिलाती है। जब दोनों आंखें एक ही चीज़ पर केंद्रित करती हैं तो दूरी का एहसास होता है, जब दोनों चीज़ें पर अलग अलग केंद्रित करती हैं तो देखने का दायरा बढ़ता है। यहाँ आपको समझना पड़ेगा, जैसे कुछ एनिमल्स होते हैं, अगर मैं काऊ का चित्र बनाऊँ ऐसे, तो काऊ क्या एक आंख इस तरफ होती है ए और एक आंख इस तरफ होती है, तो वो दाएं और बाएं अच्छा विजन देखती है, ठीक है। बट अगर मैं लायन का बनाऊं, लायन का, ठीक है, तो लायन की दोनों आंखें सामने की ओर होती हैं। देखा आपने, लायन की दोनों आंखें सामने की ओर होती हैं और वो शिकार को बहुत अच्छी तरह से देख सकता है, क्योंकि सामने देखने से उसी चीज़ पर कंसंट्रेशन अच्छी बन जाती है और एक चीज़ का एहसास होता है, दूरी का एहसास होता है। इसलिए जितने भी शिकार करने वाले जानवर देखे होंगे, जैसे उल्लू है, शेर है, इन सब की आंखें करीब करीब सामने होती हैं। इवन हमारी आंखें भी बिल्कुल सामने होती हैं। बट जितने भी घास खाने जैसे हिरन है, गाय है या बकरी है, इन इनकी जो आंखें होती है वो दाएं बाएं होती है ताकि उनका दायरा बढ़ सके। अब हम आते हैं अपने आखिरी सवाल पर। बहुत खुशी हो रही होगी और वो सवाल है कि कौन से साल सुनामी आई थी? दिसंबर 2004 में सुनामी आई थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। और यहाँ पर सोने का टाइम टेबल बना हुआ है। काऊ जो है वो दो घंटे सोती, सॉरी चार घंटे सोती है। अजगर जो है वो अठारह घंटे सोता है। जिराफ जो है मात्र दो घंटे सोता है। बिल्ली जो है वो बारह घंटे सोती है। और कौन से जानवरों का शिकार किया जाता है? बाघ, हाथी, गैंडा, शेर, मगरमच्छ और सांप। तो इसके साथ आपका ईवीएस जो होता है वो खत्म होता है। अब इसके बाद हम एसएसटी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आएंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।